Hello everyone, myself Hemant Umre, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है फुल क्वालिटी कंटेंट सर आपको फुल कोर्स के साथ। जो CBSE ने कोर्स अलॉट किया है वो पूरा पढ़ाया जाएगा, और सर जो छोड़ दिया है, जो हटा दिया है उसका क्या सर, वो भी पढ़ाएंगे और पूरा पढ़ाएंगे। तो टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि वो अभी भी कॉम्पिटेटिव का एग्जाम है, वो जेई का पार्ट है और वो नीट का पार्ट है। ठीक है सर, कहां तक पहुंच गए थे अपन? अरे सर अपन खत्म कर चुके थे सारे टॉपिक वाइज। अब बारी थी NCERT Solutions की, क्योंकि सर मैंने कहा था सबसे तगड़ी बुक है ncert, इसलिए ncert के सॉल्यूशंस को बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना है। तो वही आज देखेंगे अपन NCERT सॉल्यूशन। सर बहुत सारे क्वेश्चन है, 40-45 क्वेश्चन है, तो इसलिए पार्ट वन लाना पड़ा मेरे को। ठीक है, क्या लाना पड़ा? पार्ट वन। चलिए तो एक एक करके क्वेश्चन करेंगे। आ जाइए, असला बारूद ले आइए, पेन ले आइए, कॉपी ले आइए, सब ले आइए और बढ़िया बैठ आइए। अब देखो एक एक करके सारे क्वेश्चंस आपके सामने करना चालू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने एकदम सर देखते हैं क्या है। ये देखो, अरे सर कह रहा है define the term solution. Okay, और कुछ, और कुछ क्या कह रहा है? चलो कह रहा है डिफाइन द टर्म सोल्यूशन। हमने कहा ओके ठीक है कर देंगे। How many types of solution are form, write briefly about each of the following with an example. हमने कहा ठीक है बेटा, ये पूरा मैंने पढ़ाया था जब चैप्टर चालू हुआ था, ये पूरा मैंने आपको पढ़ाया हुआ था बढ़िया तरीके से, कोई भी दिक्कत इसके अंदर नहीं आई थी। हमने कहा ठीक है सर, ठीक है सर पढ़ाया था, एक और बार देख लेते हैं। मैंने कहा ठीक है देखना तो पड़ेगा ही। सर सोल्यूशन के बारे में मैंने पढ़ाया था कि सोल्यूशन जो होता है एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है। क्या होता है सर? Homogeneous mixture. अब होमोजीनियस की बात बार बार नहीं करूंगा, लेकिन फिर भी बताऊंगा। होमोजीनियस का मतलब जो बराबर मात्रा में, एक समान मात्रा में हर जगह अच्छे से मिला होता है, उसको अपन कहते हैं होमोजीनियस मिक्सचर। दूसरी बात, सोल्यूशन के अंदर दो चीजें होती हैं sir. Homogeneous mixture of two और मोर देन टू कंपोनेंट हो सकते हैं, लेकिन बेसिकली हम दो कंपोनेंट के लिए बारे में बात करते हैं। तो एक होता है सल्यूट और एक होता है सॉल्वेंट। सल्यूट वो होता है जिसकी क्वांटिटी क्या होती है सर जी? कम। पढ़ाया था कि नहीं? ठीक है। और सॉल्वेंट वो होता है जिसकी क्वांटिटी होती है ज्यादा। तो बिल्कुल बेसिक सा था कि सॉल्वेंट मतलब जिसकी क्वांटिटी ज्यादा, सॉल्यूट मतलब जिसकी क्वांटिटी कम। जिसकी क्वांटिटी कम होती है भैया उसको हम क्या कहते हैं? सॉल्यूट। और जिसकी क्वांटिटी ज्यादा होती है उसको अपन क्या नाम देते हैं? सॉल्वेंट नाम देते हैं। और इन्हीं का ही होमोजीनियस मिक्सचर को क्या कहा जाता है? सोल्यूशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सोल्यूशन। ओके सर, ठीक है sir, thank you so much. How many type of solutions are there? Solution कितने टाइप के हो सकते हैं? तो आप समझो सर, सॉल्यूट है और सॉल्वेंट है। अब आपके पास तीन टाइप की स्टेट होती है सर। एक होती है सॉलिड, एक होती है लिक्विड और एक होती है गैस। ऐसे ही तीन इसके भी टाइप हो सकते हैं। तो थ्री थ्री जा नाइन, मतलब टोटल टाइप के पास जो सोल्यूशन के होते हैं वो नाइन टाइप के होते हैं। कितने टाइप के होते हैं? नाइन टाइप के। बस आप इन लोग को बदलते जाओगे, आपके पास टोटल नाइन टाइप के सॉल्यूशंस बनते जाएंगे। जब मैंने चैप्टर चालू किया था पूरे के पूरे नाइन टाइप के सॉल्यूशंस मैंने आपको एक चार्ट फॉर्म में बनाए थे, पूरा चार्ट बना के दिया था आपको नाइन टाइप के सॉल्यूशंस का, और आपने कहा था हाँ सर समझ में आया है, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए देख लेते हैं सर और थोड़ा आगे। ये देखिए, a solution is a homogeneous mixture, देखो यही बोला था, of two or more pure substance, ठीक है। It means that composition and properties are uniform throughout the solutions, मतलब जब उनको मिलाएंगे तो वो यूनिफॉर्मली मिलेंगे, आपस में बढ़िया तरीके से घुल मिल जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, एक समान मात्रा में। और उसके बाद दो चीजें होती हैं, सॉल्यूट और सॉल्वेंट, देखो ठीक है, are the two components of solution, ठीक है। फिर हमने क्या बोला, टाइप ऑफ सॉल्यूशन कितने टाइप के होते हैं सर? नाइन टाइप के। कौन से बेसिस पे क्लासिफाई करेंगे? स्टेट्स पे। स्टेट बोले तो सॉलिड, लिक्विड और गैस। इसी के प्यास में हम इसको क्या कर देंगे सर? डिवाइड कर देंगे। क्या कर देंगे सर? डिवाइड कर देंगे। क्लियर है यहां तक बात पक्का? एक इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं आपको नाइन टाइप के दिखाता हूं। जल्दी स्क्रीनशॉट लो। हो गया स्क्रीनशॉट पक्का? चलिए ऐसे में लेना तो ऐसे में ले लो, नहीं तो कहोगे सर गुदागादी करके देते हो स्क्रीनशॉट हमेशा। ये लो, ऐसे में ले लो, ठीक है, क्लियर है। अब देखो, ये देखो सर, ये आपके पास फॉलोइंग टेबल है विथ एग्जांपल्स, तो ये आपको पता होना चाहिए, यही मैंने पहले भी बनवाया था। अब देखो, ये सल्यूट है, ये सॉल्वेंट है। पहले ध्यान से देखेंगे, सॉल्वेंट तीन बार कैसा है? गैस फॉर्म में, मतलब सॉल्वेंट को फिक्स रखा है, लेकिन सॉल्यूट एक बार गैस है, एक बार लिक्विड है, एक बार सॉलिड है, तो ये तीन टाइप के हो जाएंगे। कितने टाइप के हो जाएंगे? तीन टाइप के। ऐसे ही तीन टाइप के इधर है और तीन टाइप के इधर है, टोटल कितने हो गए? नाइन टाइप, जो मैंने अभी आपको बताया था। चलो सर, जब गैस में गैस को मिलाते हैं तो ये पहला सॉल्यूशन होता है जिसको अपन कहते हैं गैसियस सॉल्यूशन, ठीक है। इसके अंदर दो गैसेस को मिला दो, अरे भैया इसका एग्जांपल पूरा आपका एटमॉस्फेयर, पूरा एटमॉस्फेयर, पूरी एटमॉस्फेयर में क्या है? डिफरेंट टाइप ऑफ गैसेस। क्या है sir? Different type of gases, पूरी डिफरेंट टाइप ऑफ गैसेस भरी हुई है। तो वो एग्जांपल होता है फर्स्ट वाले का। देखिए ना, mixture of oxygen and nitrogen gas, तो किसका एग्जांपल है? गैस इन गैस, क्योंकि भैया ऑक्सीजन भी गैस होती है और भैया नाइट्रोजन भी क्या होती है? गैस होती है। जब दोनों गैस है तो सर बढ़िया सा एग्जांपल है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगले में आओ, सर गैस और सॉल्यूट क्या है? लिक्विड। क्या है सर? लिक्विड। तो सिंपल सी बात, इसका एग्जांपल वैसे तो इनने लिख के रखा है chloroform mix with nitrogen gas, chloroform mix with nitrogen gas, लेकिन एक और बताता हूं एग्जांपल, क्लाउड देखें, क्लाउड, क्लाउड देखा है ना, क्लाउड, क्लाउड क्या है सर? पूरे एटमॉस्फेयर के अंदर, पूरी एयर के अंदर छोटे छोटे पानी के ड्रॉपलेट्स, छोटे छोटे किसके ड्रॉपलेट्स? पानी के ड्रॉपलेट्स। तो पानी क्या कहलाएगा? लिक्विड। और एयर क्या कहलाएगी? गैस। तो सर जब लिक्विड में, गैस में लिक्विड आ गया तो इसी को ही तो अपन कहते हैं लिक्विड इन गैस। तो इसका एक और एग्जांपल आप लिख सकते हो क्लाउड। क्या लिख सकते हो? क्लाउड। ये वो एग्जांपल है जो आपको याद अच्छे से रहेगा, ठीक है। तो क्लाउड के अंदर आप समझ जाइएगा पूरा वातावरण कैसे बना है भैया, एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर मतलब गैस, और गैस के अंदर क्या है? छोटे छोटे पानी के मॉलिक्यूल्स हैं और वो कहलाएंगे भैया लिक्विड। तो लिक्विड एंड गैस जिसको अपन नाम देंगे क्लाउड। तो ये बहुत बढ़िया इसका एग्जांपल हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, बढ़े आगे, चलो सर गैस के अंदर सॉलिड, गैस के अंदर सॉलिड, इसका एग्जांपल होता है कैम्फर इन नाइट्रोजन गैस। क्योंकि भैया नाइट्रोजन गैस किसकी तरह काम कर रही है? गैस की तरह, और उसमें जो कैम्फर है वो किसकी तरह काम करेगा? सॉलिड। तो कैम्फर के छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं जो किसके अंदर होते हैं? गैस के अंदर, और छोटे छोटे पार्टिकल मतलब वो सॉलिड हो गया, तो सॉलिड किसमें चला गया? गैस में। इसीलिए इसका एग्जांपल है कैम्फर इन नाइट्रोजन गैस। एक और एग्जांपल है सर जी, स्मोक। क्या है? स्मोक। स्मोक में क्या होता है सर, आपने देखा होगा, बेसिकली अगर आप ध्यान से देखें तो जो इंडस्ट्रीज होती है, इंडस्ट्रीज के ऊपर चिमनी होती है, चिमनी देखा होगा, उसमें से काला काला धुआं निकलता हुआ दिखता होगा। सर वो काले काले धुआं, धुआं तो हो गया भैया अपना क्या, गैस, गैस मतलब वही धुआं हो गया। साथ ही साथ उसमें छोटे छोटे पार्टिकल्स आते हैं जो वेस्ट के फॉर्म में निकलते हैं, और वो छोटे छोटे पार्टिकल क्या कहलाएंगे? सॉलिड कहलाएंगे क्या नहीं? और उसको अपन क्या नाम देते हैं? स्मोक। क्या नाम देते हैं सर? स्मोक। तो वो भी इसके अंदर एग्जाम्पल आप याद रख सकते हैं। सर ये मैं अलग से एग्जाम्पल क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये चीजें आपको याद रहनी चाहिए। चलो आगे आ जाते हैं, अब बारी लिक्विड सॉल्यूशन की, जिसमें हमारा सॉल्वेंट क्या रहेगा? तीनों में लिक्विड है, और जो सॉल्यूट है वो गैस, लिक्विड और सॉलिड। सबसे पहले आते हैं लिक्विड के अंदर गैस। किसके अंदर? लिक्विड के अंदर गैस। अरे भैया इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल दिया था मैंने, कोल्ड ड्रिंक। सर जो भी आप कोल्ड ड्रिंक पीने जाते हो उस बॉटल में क्या भरा होता है? बॉटल में भरी होती है लिक्विड, मतलब पानी, फ्लेवर, यही भरा है क्या नहीं भरा है? और उसके अंदर एक गैस को ठूस दिया जाता है। कौन सी गैस है? CO2 gas. तो भैया लिक्विड के अंदर कौन आ गई? गैस आ गई क्या नहीं आ गई? तो देखो ना, लिक्विड के अंदर कौन आ गई? गैस आ गई। तो इसी को अपन क्या इसका एग्जांपल दे सकते हैं? Cold drink. दूसरी बात, ऑक्सीजन डिसॉल्व इन वाटर, ये भी तो होता है, पानी के अंदर ऑक्सीजन डिसॉल्व होती है कि नहीं होती है? डेफिनेटली होती है। तभी तो भैया जो हमारे एक्वेटिक एनिमल्स हैं, जो पानी में पाए जाने वाले एनिमल्स हैं, वो सब वहीं से तो ऑक्सीजन लेते हैं। तो मतलब ये बात कंफर्म है कि वाटर किसके अंदर? वाटर के अंदर ऑक्सीजन गैस होती है, और वो एग्जांपल किसका है? लिक्विड एंड गैस का। अगला आता है sir liquid in liquid.
लिक्विड इन लिक्विड, दो लिक्विड्स को मिला दो। सर बेस्ट एग्जांपल इसका पता है, वो वो सैटरडे नाइट ग्लास वाला, ठीक है, आपका पानी, पानी के अंदर अल्कोहल, देखो लिखा भी है इथेनॉल डिसॉल्व इन वाटर। इसमें तो आप लोग को मजा ही आ जाता है ना कि जब भी पानी में भैया इथेनॉल को गिलाते, मिलाते हैं तो इथेनॉल भी लिक्विड है और पानी भी लिक्विड है, तो दो लिक्विड मिल गए तो भैया कौन सा हो जाएगा, लिक्विड इन लिक्विड, ठीक है। तो एक बार इसको नोट डाउन करेंगे फिर अपन आगे की तरफ बात करते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं सॉलिड इन लिक्विड, मतलब लिक्विड क्या है, सॉल्वेंट, और सॉलिड क्या है, सॉल्यूट। अरे सर सबसे best example salt plus water, नमक पानी, गले में खरखराश है, खराश है, गार्गल्स कर लीजिए, ठीक है। तो क्या करते हैं, पानी में क्या मिलाते हैं, सॉल्ट। पानी क्या हो गया भैया, लिक्विड, और लिक्विड में क्या मिला दिया, सॉल्ट। सॉल्ट मतलब सॉलिड, तो भैया लिक्विड के अंदर क्या मिला दिया, सॉलिड। या तो ग्लूकोज, भैया चक्कर आ रहे हैं, चक्कर आ रहे हैं, भैया पानी में ग्लूकोज मिलाओ, ग्लूकोज मिलाओ और फटाक से पिला दो, पिला दो, बढ़िया एनर्जी मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी, एनर्जी मिल जाएगी, कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। सर तीनों सॉलिड है, एक बार सॉलिड में कौन आ रहा है, गैस आ रहा है। इसका एग्जांपल मैंने आपको दिया था, क्या दिया था मैंने इसका एग्जांपल, देखो ये देखो, ये हमारा एक मेटल है, इसको कहते हैं प्लेटिनम मेटल, या फिर इसकी जगह पैलेडियम भी ले लो। इस मेटल पे एक गैस आके एब्जॉर्ब हो जाती है, एक गैस आके, कौन सी गैस सर, हाइड्रोजन गैस। ये देखो हाइड्रोजन गैस इस पे आके आ जाती है। तो ये जो प्लेटिनम या पैलेडियम है ये क्या है, सॉलिड है, और ये क्या है सर, गैस है। तो भैया गैस किसमें आ गई, सॉलिड के अंदर आ गई। किसके अंदर आ गई सर, सॉलिड के अंदर। तो ये जो एग्जांपल होता है ये हो जाता है गैस इन सॉलिड। देखो लिखा भी होगा, solution of hydrogen in palladium, sorry palladium, क्या है, पैलेडियम। पैलेडियम मेटल के अंदर कौन सी गैस आ गई, हाइड्रोजन गैस आ गई। या तो पैलेडियम की जगह प्लेटिनम भी लिखोगे तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो आगे आ जाओ। सॉलिड के अंदर क्या है सर, लिक्विड है। क्या है सर, लिक्विड है। तो देखिए सॉलिड के अंदर कौन आ गया, लिक्विड आ गया। सर इसको कहते हैं amalgam of mercury with sodium. Sir आप लोग जानते हो मर्क्यूरी जो होता है वो लिक्विड होता है। मर्क्यूरी जो होता है क्या होता है, लिक्विड होता है। इसको किसके साथ मिला दिया, सोडियम। सोडियम क्या होता है, सॉलिड होता है। सर तो देखिए ना, सॉलिड के साथ आपने किसको मिला दिया, लिक्विड को मिला दिया कि नहीं मिला दिया? वही तो लिखा है सॉलिड में किसको मिलाना है, लिक्विड को मिलाना है। और जब भी मर्क्यूरी किसी भी मेटल के साथ कंबाइन होता है तो उसको नाम दिया जाता है अमलगम। क्या नाम दिया जाता है, अमलगम। तो इसको अपन कहेंगे सोडियम अमलगम। क्या कहेंगे सर, सोडियम अमलगम। कोई दिक्कत की बात तो नहीं है यहां तक। चलिए अगला देखिए, सॉलिड इन सॉलिड, मतलब जैसे कि गोल्ड, गोल्ड को आपने किसके साथ मिला दिया, कॉपर के साथ। गोल्ड भी सॉलिड है, कॉपर भी सॉलिड है। इसका बेस्ट एग्जांपल होता है सर जी अलॉयज।
इसका बेस्ट एग्जाम होता है अलॉय, या अलॉय में भी आप देख लीजिए स्टील आपके घरों में यूज होती है। स्टील भैया आयरन से बढ़ती है, और भी इसके साथ बहुत सारी चीजें मिलाते हैं, आयरन के साथ कार्बन मिलाया जाता है, और भी दो चार चीजों को मिलाते हैं, तब जाके आपका ये एलॉय तैयार होता है जिसका नाम है स्टील। और वो एग्जाम्पल होता है सॉलिड इन सॉलिड का। किसका एग्जाम्पल होता है? सॉलिड इन सॉलिड। भैया फिर से मैंने इसलिए एक्सप्लेन करा है कि आपको समझ में बहुत बढ़िया तरीके से आना चाहिए, ठीक है। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर आगे की तरफ बढ़ेंगे। जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। हो गया? एक बार और ले लीजिए। पक्का क्लियर है पहला क्वेश्चन? चलिए सेकंड क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ये लीजिए सर, सेकंड क्वेश्चन आ गया। क्या क्वेश्चन आया देख लो। Give an example of a solid solution, ठीक है, in which the solute is gas. मतलब वो कह रहा है ये सॉल्यूट और ये सॉल्वेंट। उसने कहा सॉलिड सॉल्यूशन। मैंने आपको कहा था कि भैया सॉल्यूशन की स्टेट सॉलिड है, दैट मींस सॉल्वेंट की स्टेट भी क्या होगी? सॉलिड, क्योंकि सॉल्वेंट ही डिसाइड करता है सॉल्यूशन की स्टेट। मतलब ये पक्का क्या होगा? सॉलिड होगा। और क्या बोला है? सॉल्यूट कैसा है सर? गैस है। अरे सर ये तो बहुत इजी एग्जांपल दे दिया, अभी तो पढ़ाया आपने, अभी पीछे पढ़ के आ रहे हैं कि गैस काय में डालना है, सॉलिड में डालना है। तो अभी तो डाला था, प्लेटिनम लिया था क्या नहीं लिया था सर? प्लेटिनम और पैलेडियम लिया था क्या नहीं लिया था? बस उसके ऊपर कौन सी गैस आई थी? हाँ सर हाइड्रोजन गैस लग रहा है। कौन सी गैस आई थी? हाइड्रोजन गैस आई थी। ये देखिए कौन सी गैस आई थी सर जी? हाइड्रोजन गैस आई थी। तो यहां पर हाइड्रोजन गैस आ गई थी किसके ऊपर? प्लेटिनम और पैलेडियम के ऊपर आई थी कि नहीं आई थी? चलिए एक बार चेक करिए, यही एग्जांपल है क्या? देखो सॉल्यूशन ऑफ हाइड्रोजन जो सॉल्यूट की तरह काम करेगा इन पैलेडियम, जो कि किसकी तरह काम करेगा? सॉल्वेंट। और पैलेडियम होता है आपका सॉलिड, और ये तो आप जानते हो सर जी हाइड्रोजन होती है आपकी गैस, तो ये एग्जांपल हो गया गैस इन सॉलिड। किसका एग्जांपल हो गया सर जी? गैस इन सॉलिड का। क्लियर है ये भी? जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी। हो गया? चलो चलिए सर अब आया है ना मजा। तो डिफाइन द फॉलोइंग टर्म्स। पहला क्या है? मोल फ्रैक्शन, फिर क्या है? मोलालिटी, फिर क्या है? मोलैरिटी, फिर क्या है? मास परसेंट। चलो सबसे पहले बात करते हैं मोल फ्रैक्शन की। तो आप सबने पढ़ा है सर, मोल फ्रैक्शन मैंने पढ़ाया था, पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? मोल फ्रैक्शन को डिनोट करते हैं एक्स से। किससे करते हैं? एक्स। लेट सपोज दो कंपोनेंट है ए एंड बी, है क्या नहीं? मान लो इनके मोल्स ए के मोल्स को लिखेंगे Na, बी के मोल्स को लिखेंगे एनबी, और फिर आएगा नीचे मोल फ्रैक्शन। ए के मोल फ्रैक्शन को लिखेंगे XA और बी के मोल फ्रैक्शन को लिखेंगे अपन XB। लिखेंगे क्या नहीं लिखेंगे? और अगर आपसे कोई पूछ ले, आपसे कोई पूछ ले मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, क्या पूछ ले? मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, तो जिसके मोल फ्रैक्शन पूछता है उसी के मोल्स ऊपर आते हैं और नीचे आ जाते हैं sir total Na plus NB, यही होगा। अगर आपसे पूछे मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, तो सर आपने अभी बोला ऊपर उसी के आएंगे, तो moles of B upon moles of A plus moles of B, कोई दिक्कत? और अगर सर सिर्फ दो ही कंपोनेंट है, तीसरा कंपोनेंट नहीं है, तो यह भी पढ़ाया था आपने कि XA plus XB equals to होता है वन, मतलब दोनों के मोल फ्रैक्शन का सम कितना होगा? वन होगा। कितना होगा सर जी? वन होगा। एक बार देखते हैं, देखिए, देख लीजिए, जल्दी देखो जल्दी। Mole fraction may be defined as the ratio of number of moles of one component. भैया क्या डिफाइन कर रहा है? Number of moles of one component. देखिए ऊपर एक ही कंपोनेंट होता है, ठीक है, ठीक है, to the total number of all the components present in the solution. और नीचे क्या होता है? टोटल नंबर ऑफ मोल्स, जितने भी कंपोनेंट वहां पर प्रेजेंट होंगे। बस कितना सिंपल था सर, और यही मैंने आपको निकाल के भी दिखा दिया। इस पे बहुत काम किया है अपन ने, डीपीपी भी सॉल्व किया है, क्वेश्चन भी लगाए हैं, खूब तूफान मचाया है इसके अंदर, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर अगला दिखाता हूं मैं आपको मोलालिटी। क्या दिखाता हूं? मोलालिटी। चलिए हो गया नोट डाउन। अब बात करते हैं मोलालिटी पे। किस पे बात करेंगे सर? मोलालिटी पे। चलिए हटाओ इसको, अब आते हैं मोलालिटी। ठीक है, अब मोलालिटी क्या था जरा याद करो सर जी। मोलालिटी अपन ने पढ़ा था, क्या पढ़ा था? Number of, number of moles of solute, number of moles of solute divided by क्या सर? डिवाइडेड बाय क्या था? वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट। क्या था सर? Volume of solvent. और काय में था सर जी? केजी में। लेकिन अगर ग्राम में हुआ तो ऊपर किससे इंटू करना पड़ेगा? थाउजेंड से। किससे इंटू करना पड़ेगा? थाउजेंड से। और फिर मैंने इसका फॉर्मूला भी आपको बनाना सिखाया था, मोलालिटी मींस छोटा एम, और मोल्स ऑफ सॉल्यूट मतलब given weight upon molar mass, यही होता है ना, यही तो थे मोल्स। मोल्स होता है given weight upon molecular mass, ठीक है। फिर इनटू वॉल्यूम, किसका वॉल्यूम सर ये जरूर लिखना, सॉल्वेंट का, काय में? ग्राम में, तब जाके ऊपर होता है थाउजेंड, तब जाके ऊपर होता है थाउजेंड। दूसरी बात, ये जो है ये है अपना छोटा एम, क्या है? छोटा एम। छोटे एम को क्या बोला जाता है सर जी? याद रखिएगा यूनिट मोल्स पर केजी। क्या यूनिट बोली जाती है? मोल्स पर केजी। या तो छोटा एम लिख दो तो भी चल जाएगा, या तो एक और यूनिट होती है मोलाल। क्या होती है? मोलाल। क्या होती है? मोलाल। ये तीन यूनिट्स अपन को देखने को मिलेंगी जो यहां पर हमारे पास देखने को मिलती है। कोई दिक्कत? मोलाल, छोटा एम और मोल्स पर केजी। क्या होता है? मोल्स पर केजी। क्लियर है यहां तक बात? पक्की बात। अब एक बार देखिए, the number of moles of the solute per kilogram of the solvent is known as molality, is known as molality. क्या दिक्कत थी? इतना आसान क्वेश्चन था, हैं? मोलैलिटी डिफाइन करना है। अच्छा, ये कभी CBSE वालों को नहीं आता, लेकिन एमपी बोर्ड में ये क्वेश्चन पूछ लेता है। एमपी बोर्ड में ऐसी डेफिनेशंस पूछ लेता है, CBSE वालों को नहीं आता, लेकिन भैया CBSE वालों को नहीं आता इसका मतलब ये थोड़ी कि पढ़ेंगे नहीं, भैया देखना तो पड़ेगा। चलिए जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे देखते हैं। चलो हटा दूं, हटा दूं, चलो अब इसके दूसरे भाई से मिल लेते हैं, मोलैरिटी। क्या सर? मोलैरिटी। अब ये क्या कहता है वो भी देखिए सर, बहुत ज्यादा माइन्यूट सा फर्क है। Molarity, number of moles of, number of moles of solute, number of moles of solute, देखिए नीचे dissolve in, dissolve in 1 litre of solution. अब यही तो बात है, ये जो सोल्यूशन लेते हैं ये काय में लेते हैं? एमएल में लेंगे, और अगर एमएल में लेंगे तो ऊपर कितने का इंटू करेंगे? थाउजेंड का करेंगे। वहां पर काय में था? ग्राम में था। भैया याद रखना वहां पर वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट था और ग्राम में था, या वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है और काय में है? एमएल में है। ठीक है, ठीक है सर। मोलैरिटी को कैपिटल एम से बताते हैं। मैंने कहा ओके। फिर से मोल्स आ गए। अरे सर मोल्स तो हमें पता है, बार बार थोड़ी बताओ sir. Given weight upon molecular weight, फिर नीचे क्या है? वॉल्यूम है, किसका है? सॉल्यूशन का, काय में? एमएल में। तो ऊपर क्या हो जाएगा सर? ऊपर हो जाएगा थाउजेंड, ऊपर क्या हो जाएगा? थाउजेंड। कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से। बताइए कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? इसको कहते हैं मोलैरिटी। क्या कहते हैं? मोलैरिटी। कोई प्रॉब्लम? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, कोई दिक्कत हो तो। कोई प्रॉब्लम? ठीक है, अब जरा देख लेते हैं, यहां भी आ जाओ।
हाँ पेन मैच कर रहा है, दूसरा चेंज करते हैं। मोलैरिटी मतलब capital M is defined as the number of moles of solute dissolve in 1 litre of solution. Unit की बात करें, यूनिट की बात करें सर, इसकी यूनिट होती है मोलार या फिर मोल्स पर लीटर या फिर भैया कैपिटल एम, ये है इसकी यूनिट। क्या है सर? यूनिट। ध्यान से रखना भैया, बहुत काम की चीजें हैं ये, बहुत ज्यादा काम की चीजें हैं ये, ठीक है। फटाफट नोट डाउन करेंगे, फिर अपन आगे की तरफ बात करते हैं। जल्दी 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 जल्दी। हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो आगे देखते हैं। सर जी मास परसेंटेज क्या है सर? मास परसेंटेज ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट तो वो भी था लेकिन ये भी है। अब मास परसेंटेज क्या होता है सर? किसी भी चीज का, जैसे मान लो सॉल्यूट का मास परसेंट निकाल रहे हो तो सर ऊपर आ जाता है mass of solute, mass of solute upon total solution, जितना भी आपने लिया है मास ऑफ सॉल्यूशन, और इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड, इस तरीके से, इस तरीके से आपका ये आपको देखने को मिलेगा। ये mass percent of solute equals to mass of solute upon mass of solution into hundred, into hundred, और यहां पर चीजें हो जाएंगी समाप्त। ये आ गया आपका मास परसेंटेज, ठीक है। याद भी रखना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये मास परसेंटेज। क्लियर है यहां तक बात? पक्का, कोई दिक्कत तो नहीं? एक बार इसका स्क्रीनशॉट मारिए, फिर अपन आगे की तरफ बढ़ते हैं। जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी। चलिए क्लियर है मास परसेंट, कोई दिक्कत की बात तो नहीं? तो ये क्वेश्चन यहां पर होता है समाप्त, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं जरा। चलिए सर बढ़िया क्वेश्चन आया है एकदम। क्या बोल रहा है? Concentrated nitric acid use in laboratory work is 68% nitric acid by mass. Sir यही चीज सबसे इंपॉर्टेंट थी, ये मैंने आपको पहले सिखाई थी। 68% नाइट्रिक एसिड बाय मास। अभी इसका मतलब बताऊंगा। In aqueous solution what should be the molarity of such a sample of the acid if the density of the solution is ये। तो सर डेंसिटी भी दे दी और आपसे क्या पूछा है? मोलैरिटी। और मोलैरिटी मतलब गिवन है, गिवन एम, और वो क्या होता है? W upon M into volume, किसका वॉल्यूम? सोल्यूशन का, काय में सर जी? एमएल में। और ऊपर क्या होता है? 1000 होता है। क्या होता है सर? 1000 होता है। ये सारी चीजें मेरे को चाहिए, आप सॉल्व कर लेंगे। आ जाओ जरा, आ जाओ। इसका क्या मतलब है ये समझते हैं।
Sir 68% nitric acid by mass, इसका यह मतलब है सबसे पहली बात कि नाइट्रिक एसिड यहां पर 68 ग्राम है। यहां पर 68 ग्राम कौन है? नाइट्रिक एसिड, मतलब HNO3। Mass of HNO3 कितना है? 68 ग्राम। जब ये परसेंटेज की बात होती है, <coughs> sorry, mass of solution, mass of solution हमेशा आपका होता है 100 ग्राम। कितना होता है सर? 100 ग्राम। तभी जाके आप इसको 68 ग्राम कहते हो। और सर जी ये पता है क्या है? ये पता है क्या है? इसको अपन कहेंगे given weight, given weight of nitric acid. चलो अब निकालो molar mass of nitric acid, molar mass of nitric acid निकालो जल्दी, कमेंट में लिखोगे कितना आएगा। भैया मैं नहीं करवाऊंगा। 14 15 और भैया 16 थ्री जा कितना होता है? 16 टू जा 32 48, और जब प्लस करेंगे सर यह आएगा 63 ग्राम। कितना आएगा? 63 ग्राम। क्लियर है यहां तक बात? अब समझिए सर, सर लेकिन हमें तो इसके अंदर चाहिए वॉल्यूम, हमें इसके अंदर चाहिए वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, लेकिन सर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन तो मिल नहीं पाएगा कहीं से। मैंने कहा यार फिर क्या करें, फिर क्या करें, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन तो हमारे पास नहीं है। तो मैंने कहा ठीक है, मैंने कहा क्या है आपके पास? तो उनने कहा हमारे पास मास ऑफ सॉल्यूशन है, और मास और वॉल्यूम के बीच में रिलेशन कौन देता है सर? डेंसिटी देती है। हाँ, तो यह हो जाएगा मास अपॉन वॉल्यूम, हुआ क्या नहीं? और वॉल्यूम निकालना है तो इधर ले जाओ, तो volume of solution equals to mass of solution कितना है sir? Mass of solution 100 gram है, और डेंसिटी कितनी है? 1.504। बस सर इसको सॉल्व करो। जैसे ही आप इसको सॉल्व करोगे आपको मिल जाएगा वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। क्या मिल जाएगा sir ji? Volume of solution. और ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन आपको देखना पड़ेगा कि कितना आएगा, और जब आप इसको बढ़िया तरीके से सॉल्व करोगे तो आपको पता चलेगा ये लगभग 66, 66.5 मिलीलीटर के बराबर होगा। किसके बराबर होगा? 66.5 मिलीलीटर के बराबर होगा जब आप इसको सॉल्व करेंगे। हमने कहा ठीक है, क्योंकि सर देखिए 100 डिवाइडेड बाय 1.5 की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? 1.5, तो लगभग आपको उतना ही मिलेगा। और ये क्या है? वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है। क्या है sir ji? Volume of solution. अब, अब आ जाओ फॉर्मूले में, अब आ जाओ जल्दी फॉर्मूले में, फटाफट आओ फॉर्मूले में। जब जल्दी आओगे तो molality equals to given weight, given weight कितना है सर? गिवन वेट ये रहा 63, नहीं 68 डिवाइडेड बाय कितना है 63 इंटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन अभी निकाला, कितना निकाला? 66.5 और ऊपर क्या हो जाएगा सर? थाउजेंड। कितना हो जाएगा? थाउजेंड। जल्दी सॉल्व करिए सर, जल्दी सॉल्व करके बताइए मुझे ये कितना आ रहा है। जल्दी, मैं नहीं करने वाला हूं, आप लोग करके बताएंगे कि भैया यहां पर मोलैरिटी कितनी आई है। जल्दी जल्दी करने वाले हैं, आप लोग ही करके बताएंगे भैया कि मोलैरिटी कितनी आई हुई है, कितनी मोलैरिटी आ रही है। जल्दी सॉल्व करिए, जल्दी जल्दी, आप लोग से ही आंसर चाहिए मेरे को। हुआ हुआ सर, आप जब इसको पूरा करेंगे लगभग 60.3 मोल्स, 16.3, पीछे लिखते हैं थोड़ा सा, थोड़ा सा पीछे लिखते हैं, मोलैरिटी इक्वल्स टू 16.3 और कैपिटल एम है तो मोलार लिख देते हैं, सिर्फ क्या लिख देते हैं? मोलार। क्या लिख देते हैं? मोलार। ये आपको देखने को इसके अंदर मिलने वाला है। ये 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 है आपकी मोलैरिटी 16.3 मोलार। एक आध पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है आप लोग, लेकिन आप लोग खुद से सॉल्व करिएगा सर, अगर आप खुद से सॉल्व नहीं करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। ऐसे कई सारे क्वेश्चंस मैंने आपको डीपीपी में करवाए हैं और अगर करवाए हैं तो भैया आना चाहिए, फिर नहीं तो मैं गुस्सा हो जाता हूं, आप लोग जानते हो भाई गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है मेरे को, ठीक है। चलिए फटाफट इसको नोट डाउन करेंगे और फिर आगे की तरफ बढ़ेंगे। जल्दी नोट डाउन करिए सर, जल्दी जल्दी, गलती नहीं होनी चाहिए, गलती बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। थोड़ा बहुत एक दो पॉइंट्स आगे पीछे हो सकता है तो उस पर ऐसे कोई घबराने की बात आपको नहीं है। चलो बढ़े आगे, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पक्का स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी, लिया? चलिए तो ये था, अगला क्वेश्चन पे आते हैं। ये लीजिए सर अगला क्वेश्चन ये रहा, ये लीजिए सर अगला क्वेश्चन ये रहा, क्या है देखते हैं। A solution of glucose in water is labelled as 10% weight by weight. फिर से आ गया सर, सर जी फिर से आ गया 10% वेट बाय वेट, वही वाली बात है, ठीक है। देखते हैं what would be the molality. Molality मांग लिया है, पहले मोलैलिटी मांग लिया है। तो सर मोलैलिटी अभी आपने पढ़ाया था क्या होता है sir ji, given weight upon molecular mass into into volume, किसका वॉल्यूम सर जी? सॉल्वेंट का, और काय में होना चाहिए सर जी? ग्राम में, तब जाके ऊपर होता है थाउजेंड, ये होता है, ये होता है। हमने कहा ठीक है, और मोल फ्रैक्शन भी मांगा है, लेकिन मोल फ्रैक्शन ठीक है बाद में निकालेंगे। और उसकी डेंसिटी दी हुई है सॉल्यूशन की 1.2 ग्राम पर मिलीलीटर, क्या दिया हुआ है? 1.2 ग्राम पर मिलीलीटर। हमने कहा ठीक है, व्हाट शुड बी, और उसके बाद फिर क्या मांग लिया सर? मोलैरिटी भी मांग लिया। मैंने कहा भगवान एक के बाद एक क्वेश्चन मांगे ही जा रहे हैं। चलो तो सबसे पहले निकालेंगे मोलैलिटी। क्या निकालेंगे? मोलैलिटी। अब इस क्वेश्चन का मतलब समझो, उनने बोला 10% वेट बाय वेट, क्या है भैया? ग्लूकोज है। मतलब यहां पर सर ग्लूकोज जो है, ग्लूकोज जो है यहां पर 10 ग्राम है। कितना है? 10 ग्राम, क्योंकि 10% दिया है। तो सर, सर आपने अभी सिखाया मास ऑफ सॉल्यूशन फिर हो जाएगा 100 ग्राम, क्योंकि परसेंटेज में यही होता है। मैंने कहा जी बिल्कुल। और सर अगर सॉल्यूशन 100 ग्राम है और सॉल्यूट 10 ग्राम है तो सॉल्वेंट कितना होगा? अरे सर ये तो बहुत इजी हो गया, मास ऑफ सॉल्वेंट 90 ग्राम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 90 ग्राम हो जाएगा। सर ग्लूकोज का मास और बता दो, मोलार मास ऑफ ग्लूकोज। मैंने कहा बता देते हैं, molar mass of glucose. Sir glucose का फॉर्मूला लगेगा तभी तो मोलार मास बताएंगे, और ग्लूकोज का फॉर्मूला तो हमें याद नहीं है। मैंने कहा भैया तो याद क्यों नहीं करा आपने ग्लूकोज का फॉर्मूला? ये होता है C six H twelve O six. तो लिखिए बारह इंटू छह plus one into twelve plus सोलह इंटू छह, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको पता चलेगा भैया पब्लिक को पता भी है कितना आता है, 180 ग्राम। कितना होता है? 180 ग्राम। कोई दिक्कत की बात इसमें है ही नहीं, और जब कोई दिक्कत की बात नहीं है तो फिर प्रॉब्लम क्या है? चलिए तो अब आते हैं अपन मोलैलिटी पे, अपन आते हैं अब मोलैलिटी पे। चलो गिवन वेट, गिवन वेट है जल्दी बताओ। गिवन वेट है 10, मोलार मास, मोलार मास बोले तो 180 into sir volume of solvent, solvent नहीं सॉल्वेंट, हाँ ये देखिए ना ग्राम में ही चाहिए, कितना दिया है 90, और ऊपर कितना हो जाएगा सर जी 1000, कितना हो जाएगा 1000। सॉल्व करो जल्दी जल्दी सॉल्व करो। और कुछ, और कुछ जा रहा है नहीं, ऊपर है 100 और नीचे 18 इंटू नाइन। जल्दी सॉल्व करके बताइए, जल्दी निकाल के बताइए कितनी आ रही है मोलैलिटी, जल्दी जल्दी जल्दी। <coughs> चलिए हो गया सॉल्व। आया किसी का आंसर? एक बार कमेंट में लिख दो यार, देखूंगा मैं किस किस का आया है किसका नहीं आया। सर ये आएगा 0.617 और मोलैलिटी है तो हो जाएगा मोलाल। क्या हो जाएगा सर जी? मोलाल। और इसको छोटे एम से भी बता सकते हैं। तो ये आ गया फाइनल आंसर, ये आ गया अपना फाइनल आंसर। ठीक है, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, पक्का? चलिए फटाफट नोट डाउन करिए, आगे की तरफ बढ़ते हैं और अगला देखते हैं क्या निकालना है। सर अगला निकालना है मोलैरिटी। क्या निकालना है? मोलैरिटी। पहले स्क्रीनशॉट ले लो, <coughs> कोई दिक्कत तो नहीं है ना? ठीक है चलो पूरा नहीं हटाएंगे सर, अपन को काम में आएगा, अपन को काम में आएगा। चलो मोलैरिटी का फॉर्मूला क्या होता है sir ji? Sir ji given weight upon molecular mass into volume. किसका वॉल्यूम सर जी? सॉल्यूशन का, काय में? एमएल में, और ऊपर थाउजेंड। ये है किसका फॉर्मूला सर जी? यही तो है मेन फॉर्मूला। और ये किसका फॉर्मूला है सर? सर ये मोलैरिटी का फॉर्मूला है और यही तो अपन को निकालना है। चलो मजेदार निकालेंगे, बिल्कुल मजा आने वाला है सर। बस दिक्कत यह है कि हमारे पास गिवन वेट भी है, मोलार मास भी है, थाउजेंड तो है ही, बस सॉल्यूशन का वॉल्यूम नहीं है। तो सर वॉल्यूम का सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे? वॉल्यूम का सॉल्यूशन नहीं, सॉल्यूशन का वॉल्यूम कैसे निकालेंगे? सर हमने पढ़ा है, हमारे पास एक चीज होती है, क्या होती है सर? डेंसिटी। डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम। मैंने कहा बढ़िया। मैंने कहा क्या मास है? हाँ सर मास है ना, है मास है। मैंने कहा कहां है? ये देखो, अरे वाह मिल गया। डेंसिटी है, हाँ 1.2 है, तो सर डेंसिटी हो जाएगी 1.2, मास निकाल, वॉल्यूम निकालना है, मास दे दिया 100 और ये हो जाएगा वॉल्यूम। तो वॉल्यूम इक्वल्स टू क्या हो जाएगा? वॉल्यूम इक्वल्स टू हो जाएगा 100 डिवाइडेड बाय 1.2। यही होगा क्या नहीं होगा? तो इसको मैं पूरा हटा के एक साथ यहां लिख देता हूं, 100 डिवाइडेड बाय 1.2। जल्दी सॉल्व करके बताइए कितना आ रहा है। 100 डिवाइडेड बाय 1.2, जल्दी सॉल्व करके बताइए कितना आ रहा है, जल्दी जल्दी जल्दी। और जैसे ही आप सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 83.3 मिलीलीटर। कितना आएगा? 83.3 मिलीलीटर। ये आ गया वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। क्या आ गया sir ji? Volume of solution. क्या आ गया? वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन 83.3 मिलीलीटर। बस सर अब मिल गया। अब आ जाओ अपने फॉर्मूले पे, अब आ जाओ अपने फॉर्मूले पे। चलो मोलैरिटी क्या होता है? गिवन वेट, गिवन वेट कहां है sir ji? Given weight, given weight 10 upon molar mass, molar mass कहां है? मोलार मास, मोलार मास ये रहा, कितना है? 180 into volume of solution. Volume of solution कहां है सर? वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन अभी तो निकाला सर 83.3, और ऊपर कितना हो जाएगा? 1000। बस इसको सॉल्व कर दो सर, आपका आंसर आ जाएगा। जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे, जल्दी बताएंगे मेरे को आंसर कितना आ रहा है। जल्दी सॉल्व करने वाले हैं, जल्दी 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 करो, जल्दी करो। कितना आया? आया किसी का? सर ये आएगा 0.66 मोलार। सर हो सकता है एक आध पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है, उस पर इतनी टेंशन की बात नहीं है, लेकिन ये आपको मिल जाएगा 0.66 मोलार। क्या मिल जाएगा सर? 0.66 मोलार। ये आ गई आपकी मोलैरिटी। क्या आ गई आपकी मोलैरिटी? 0.66 मोलार। कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, एक बार देख लीजिए, कोई दिक्कत आए तो बताइए, जल्दी बताइए जल्दी।
हुआ पक्का ना? ठीक है, क्लियर है, कंफर्म? चलो आ जाओ आ जाओ। अब अगली बारी सर, अब किसकी बारी है सर जी? अब बारी है, अब बारी है किसकी? अब बारी है अपने मोल फ्रैक्शन की। ठीक है, तो अपन चालू करने वाले हैं मोल फ्रैक्शन। चलिए हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो मोल फ्रैक्शन निकालना है सर। मोल फ्रैक्शन में पहले हमको चाहिए रहते हैं मोल्स। पहले ये देख लो कौन कौन से कंपोनेंट आपके पास हैं। सर हमारे पास दो कंपोनेंट है, एक है ग्लूकोज और एक है हमारे पास पानी, जल। जल ही जीवन है। अब ग्लूकोज के मोल्स निकालने हैं। ग्लूकोज के क्या निकालने हैं सर? मोल्स। और मोल्स का फॉर्मूला होता है गिवन वेट। भैया गिवन वेट कितना है ग्लूकोज का? सर 10 दिया है। और मॉलिक्यूलर मास कितना है भैया ग्लूकोज का? 180। चलिए तो 180 ये हो जाएंगे मोल्स ऑफ ग्लूकोज। ठीक है, चलो इसके मोल्स निकाल लो सर। सर याद करो मैंने कहा था अगर 10 ग्राम ग्लूकोज है तो भैया मास ऑफ सॉल्वेंट, सॉल्वेंट मतलब वाटर, वाटर कितना होगा? 90 ग्राम होगा। तो भैया ऊपर गिवन वेट 90 आ जाएगा और नीचे मॉलिक्यूलर मास सर 16 और 2 18, तो नीचे आ जाएगा 18। इसको काटोगे तो कितने हो जाएंगे? 5 मोल। कितने हो जाएंगे? 5। कहोगे सर बहुत तेज कर रहे हो, ये सॉल्व नहीं कर रहे हो आप, है ना, ये ऐसे ही रहने दे रहा हूं। मैंने कहा ठीक है आपसे ही करवाऊंगा। चलो तो अब आगे आते हैं सर। जैसे मान लो आप निकाल रहे हो मोल फ्रैक्शन किसका? ग्लूकोज का, तो एक्स ग्लूकोज, तो सर ऊपर किसके मोल्स आएंगे? ग्लूकोज के moles. N glucose upon N glucose plus N water. चलो ग्लूकोज के मोल्स कितने हैं sir? Ten upon eighteen, ten upon one eighty upon नीचे ग्लूकोज के कितने हैं sir? Ten upon one eighty plus five, plus five. Sir यही आ गया आपके मोल्स। किसके मोल फ्रैक्शन आ गए? ये ये आ चुके हैं सर ग्लूकोज के मोल फ्रैक्शन। ये ग्लूकोज के मोल फ्रैक्शन है। आपको इसको सॉल्व करना है और जैसे ही आप पूरा सॉल्व कर देंगे आपको ग्लूकोज के मोल फ्रैक्शन मिल जाएंगे। और जो भी वैल्यू आएगी उसको 1 से माइनस कर दीजिएगा। किससे माइनस कर दीजिएगा? 1 से, तो आपका मोल फ्रैक्शन वाटर का निकल जाएगा। किसका निकल जाएगा? वाटर का। इसको हटा दूं एक बार, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, फिर इसको हटाता हूं। ठीक है, ये था मोल्स। तो अगर मेरे को मोल्स ऑफ वाटर निकालना है, क्या निकालना है? मोल्स ऑफ वाटर, तो वो होता है 1 माइनस मोल्स ऑफ ग्लूकोज।
Moles of glucose. और सर ये कैसे पता चला आपको, ये कैसे पता चला कि ऐसे निकलेगा? क्योंकि आपने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था सर, कि x of water plus, ये गलत लिखा है, ये गलत लिखा है, देखो इसको ऐसा लिखते हैं, ऐसा लिखते हैं, ऐसा लिखते हैं। सर हमने पढ़ा था कि अगर मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर, अगर दो ही कंपोनेंट है और मोल फ्रैक्शन ऑफ ग्लूकोज, दोनों का सम कितना होगा, वन होगा। कितना होगा, वन। और अगर आपको यहां से ग्लूकोज मिल जाएगा तो ग्लूकोज को उधर ले जाइएगा तो यहां से आपको मोल्स ऑफ वाटर मिल जाएगा जो कि होगा one minus moles of glucose. और आसानी से आप इस तरीके से इसको सॉल्व कर पाओगे और यहां से आपका ये क्वेश्चन बढ़िया तरीके से क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात भी देखने को नहीं मिलेगी। चलो फटाफट नोट डाउन करो, फिर अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जल्दी जल्दी जल्दी, हो गया, ठीक है, नोट डाउन किया, समझ में आया, निकाल लोगे ना? इसका आंसर मेरे को आपसे चाहिए भैया कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में डबल एम आएगा, नहीं तो बाद में चिल्लाओगे कहोगे अरे सर कमेंट की स्पेलिंग, ठीक है। चलिए तो भैया इन दोनों का आंसर मेरे को आपसे चाहिए कमेंट सेक्शन में, और वो आना चाहिए क्योंकि अगर वो नहीं आएगा तो दिक्कत हो जाएगी, बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। चलिए क्लियर है, चलो इसको क्लियर करते हैं और अब चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो चलिए सर, तो question number six, question number six अच्छा क्वेश्चन है सर, तगड़ा क्वेश्चन है, थोड़ा आ जाओ समझते हैं क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है how many ml of 0.1 m HCl are required to react completely with 1 gram of mixture of sodium carbonate and sodium bicarbonate containing equimolar amount of both. Sir थोड़ा सा इसमें तगड़े काम कर दिया, मोल कंसेप्ट वगैरह भी यूज करना पड़ेगा, चलो कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पहले लास्ट वाली लाइन को देखो सर, उसने ये कहा है कि जो सोडियम कार्बोनेट है और साथ ही साथ सोडियम बाइकार्बोनेट है, क्या बोला है, सोडियम कार्बोनेट है और सोडियम बाइकार्बोनेट है, दोनों मिलके एक ग्राम है, दोनों मिलके क्या है सर, एक ग्राम है। तो क्यों ना अपन ऐसा मान ले कि mass of, mass of sodium carbonate <coughs> x gram मान लेते हैं। तो sir mass of sodium bicarbonate कितना हो जाएगा सर जी, सिंपल है, वन माइनस एक्स हो जाएगा। क्यों हुआ वन माइनस एक्स, ये बात समझ जाना। वन माइनस एक्स इसलिए हुआ क्योंकि दोनों का सम कितना है, वन था भैया, दोनों का सम कितना था, वन था। मैंने कहा ठीक है सर, बढ़िया जा रहे हैं। अब मोल्स निकाल लेते हैं sir. Sir moles of, moles of sodium carbonate, तो सर सोडियम कार्बोनेट के मोल्स निकालने हैं तो मोल्स का तो फॉर्मूला हमें पता है, given weight upon molecular mass. Given weight कितना दिया है, एक्स, मॉलिक्यूलर मास कहां से लाओगे सर? निकालो ना इसका मॉलिक्यूलर मास, निकालने में क्या शर्म है, आ जाओ जरा। Na2CO3 23 into two plus बारह, सोलह तिया अड़तालीस, ये हो जाएगा साठ, साठ और ये हो जाएगा छियालीस, छियालीस ही होगा ना, हाँ कितना हो जाएगा 106, कितना हो जाएगा सर 106। मतलब आप यहां पे लिख दीजिए 106, हमने कहा ओके कोई दिक्कत नहीं है। फिर आगे आओ, moles of sodium bicarbonate, moles of sodium bicarbonate कितना हो जाएगा सर? सर जी one minus x given weight divided by उसका मॉलिक्यूलर मास। आ जाओ, <coughs> सोडियम कितना होता है सर? ये मैं व्हाइट से इसलिए लिख रहा हूं, इसको फिर मैं डिलीट करूंगा, ठीक है। सोडियम कितना होता है 23 प्लस वन प्लस बारह प्लस फोर्टी एट, फोर्टी एट और ये हो जाएगा 60 और ये हो जाएगा कितना 24, आई थिंक 84 हो रहा है, कितना हो रहा है 84 हो रहा है। चलो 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 चलो, तो ये हो गया 84, कोई दिक्कत? तो ये मोल्स आ गए, ये मोल्स आ गए, क्या प्रॉब्लम है? बहुत बढ़िया काम हो गया। अब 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 क्या सर? सर जी अब क्या, अब क्या, अब कैसे करोगे? मैंने कहा अरे सर मैं सब कर देगा, देखो कैसे करेगा। अभी उसने एक लाइन और बोली है, क्या बोली है सर? सर हमें भी तो बताओ। उसने बोला है दोनों के दोनों इक्विमोलार है। क्या है सर? इक्विमोलार। इक्विमोलार का मतलब समझते हो? मतलब दोनों के मोल्स कैसे हैं? बराबर हैं। मतलब ये दोनों कैसे हैं? बराबर हैं। जब बराबर हैं तो इनको इक्वेट कर दें, x upon one zero six equals to one minus x upon upon eighty four, upon eighty four, और सॉल्व करिए इसको, इसको सॉल्व करिए। जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा eighty four x equals to, ये जाएगा उधर पे एक सौ छह माइनस एक सौ छह एक्स, यही होगा। अब एक सौ छह एक्स हो जाएगा। अब आप समझिए ये माइनस वाला पार्ट इधर आएगा तो eighty four x plus एक सौ छह एक्स इक्वल्स टू एक सौ छह, यही होगा। फिर आप समझिए एक सौ छह और ये कितना हो जाएगा सर, एक सौ छह में चार, एक सौ दस, one ninety x, one ninety x equals to one zero six, तो x इक्वल्स टू हो जाएगा one zero six divided by one ninety. कितना हो जाएगा? X equals to one zero six divided by one ninety. जल्दी बताइए मेरे को सॉल्व करके कितना आ रहा है। सर ये काम तो आपको ही करना पड़ेगा, मैं नहीं करने वाला हूं बिल्कुल भी। चलिए करा सॉल्व कि सर 106 डिवाइडेड बाय आपका कितना आ रहा है सर जी 190, कितना आया ये बताइए पक्का। चलो सर ये आएगा five five seven nine कितना आएगा? Point five five seven nine ठीक है, लगभग देखो ना, ये 110 है, ये 190, लगभग 200 के आसपास तो ये आधा ही हो रहा है, तो point five five seven nine. ठीक है, ये किसकी वैल्यू आ गई सर? एक्स की। अब देखो यहीं से अपन क्या निकालेंगे सर? मोल्स निकालेंगे। क्या निकालेंगे? मोल्स। तो अब देखो कैसे निकालने मोल्स, यहीं से मोल्स निकलेंगे। देखो अब व्हाइट वाले में लिख रहा हूं सर, <coughs> पहले रुक जाओ, इसको पीछे कर लें थोड़ा। X upon one zero six यही था। चलो अब मेरे को x मिल चुका है, x मिल चुका है, कितना मिल गया है? Point five five seven nine divided by एक सौ छह, क्या आ गया सर जी? एक सौ छह। ठीक है, अब अब इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करके बताओ जल्दी कितना आ रहा है सब लोग, इसको सॉल्व करके बताओ, क्योंकि अगर आपने इसको सॉल्व कर लिया तो आपका काम बहुत जल्दी हो जाएगा, फिर आपका काम बहुत ज्यादा जल्दी हो जाएगा। फिर नीचे भी लिख लो, नीचे भी लिख लो सर, क्योंकि ये सब नीचे भी आएगा, वही चीज नीचे आने वाली है, क्योंकि आप जानते हो सर वन माइनस एक्स तो यही है जो अभी आपने निकाला है, point five five seven nine divided by eighty four, eighty four, दोनों के मोल्स चाहिए तभी काम कर पाओगे, नहीं तो आप काम नहीं कर पाओगे। जल्दी मुझे निकाल के बताओ कितने मोल्स आ रहे हैं, जल्दी मुझे निकाल के बताओ, क्योंकि मेरे हिसाब से तो आ रहा है point zero zero five two six. कितना आ रहा है? Point zero zero five two six. लगभग नीचे वाले का भी इतना ही आएगा, नीचे वाले का भी लगभग इतना ही आएगा, point zero zero five two six. दोनों के मोल्स इतने ही है। ठीक है, चलो एक बार फटाफट नोट डाउन करेंगे, फिर आगे बढ़ते हैं, आगे क्या करना है। अब सर देखो, अब देखो इस साइड का मैं हटा रहा हूं, इस साइड का मैं हटा रहा हूं, क्योंकि मेरे को इस साइड काम है। ये दोनों के क्या निकाल लिया अपन ने? मोल्स निकाल लिए। ये क्या कर लिए? दोनों के मोल्स निकाल लिए। एक बार गोले में डाल दो, ये लो, और ये भी गोले में डाल दो। चलो अब लाइन खींच दो फटाक से, अब लाइन खींच दो और देखते हैं क्या कर सकते हैं। ठीक है, एक बार देख लो इसको। अब अपन आगे की बात करते हैं। अब समझिए सर, सर क्या हो रहा है, ये जो Na2CO3 है, कौन? सोडियम कार्बोनेट, इसको दो मोल ऑफ HCl लगेंगे न्यूट्रलाइज करने के लिए। कितने लगेंगे? दो मोल ऑफ HCl लगेंगे इसको न्यूट्रलाइज करने में। क्यों करेंगे सर दो मोल क्यों लगेंगे? क्योंकि आप खुद समझिए सर, दो मोल के अंदर दो Cl होंगे, यहां पर दो Na है तो दो NaCl बना लेंगे। लेकिन जब मैं बात कर रहा हूं NaHCO3 की, सोडियम बाइकार्बोनेट की, तो यहां पर लगेगा इसको कितने? एक मोल ऑफ HCl लगेगा इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए। कितना लगेगा? एक मोल ऑफ HCl। अब एक मोल क्यों लग रहा है इसके अंदर? क्योंकि सर इसमें एक ही Na है और इसमें एक Cl मिल जाएगा तो क्या बना लेगा? SC, NaCl। क्या बना लेगा? NaCl। तो बात समझ गए कितने लग रहे हैं? दो मोल ऑफ HCl न्यूट्रलाइज कर रहे हैं किसको सर? एक मोल ऑफ Na2CO3 को। किसको सर? एक मोल ऑफ Na2CO3।
और यहां पर भी एक मोल ऑफ NaHCO3 को कितना न्यूट्रलाइज कर रहा है, एक मोल ऑफ NaCl neutralise कर रहा है। सो इसके बाद therefore, therefore total number of moles of HCl required to neutralized the mixture, तो वो कितना होगा सर? सर ट्वाइस होगा बस, तो टू इंटू दोनों का कितना है सर, एक के मोल से point zero zero five two six plus दूसरे कितने हैं point zero zero five two six, यही होगा, दोनों के मोल्स के ट्वाइस हो जाएंगे। ठीक है, कितने हो जाएंगे, ट्वाइस हो जाएंगे। अब इसको इंटू करके देख लो, फटाफट इंटू करो, जल्दी बताओ मेरे को कितना आ रहा है, जल्दी करके बताओ कितना आ रहा है। देखो सर इधर करता हूं मैं, क्या है point zero zero five two six है ना, प्लस करो point zero zero five two six करो, जल्दी प्लस करो, सिक्स सिक्स ट्वेल्व, वन ऊपर टू टू फोर। अरे भैया मेरे साथ होना चाहिए, आंसर आना चाहिए आपका भी, ये होगा। अब इसमें कितने का इंटू करना है, टू का इंटू करना है, तो सर टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, वन ऊपर वन टू, यही आ रहा है क्या, यही आ रहा है क्या, ये बताओ जल्दी बताओ, यही आ रहा है क्या, point zero two one zero four. एक बार देखिए जल्दी क्रॉस चेक करिए फिर बताइए, जल्दी क्रॉस चेक करके बताइए मेरे को। तो भैया एक मोल ऑफ Na2CO3, किसकी बात कर रहे हैं अपन भैया, Na2CO3, एक मोल ऑफ Na2CO3 को कितना लगता है भैया, दो मोल ऑफ HCl neutralise लगते हैं। इसको कितना लगता है सर, एक मोल ऑफ NaHCO3 को भी एक मोल ऑफ HCl लगता है न्यूट्रलाइज करने के लिए। तो टोटल कितना लगेगा सर, टोटल कितना लगेगा, हमें तो यही निकालना है ना टोटल। तो भैया यहां पर लिखिए total number of moles of HCl required for the mixture to neutralize, to neutralize. हमने कहा अच्छी बात है सर, न्यूट्रलाइज करने के लिए कितना लगेगा। अब देखो इसको दो गुना लग रहा था, इसको कितना लग रहा था, टू टाइम्स लग रहा था, तो टू इंटू इसके मोल्स कितने हैं Na2CO3 के, सर ये रहे, प्लस इसको तो एक ही लग रहा था, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसका सिंपल इतना ही ले लो, point zero zero five two six. अब निकालो जल्दी कितना आ रहा है, ये निकालो जल्दी कितना आ रहा है, कितने मोल लगेंगे निकालो जरा, इंटू करो, point zero zero five two six को टू से करो पहले तो, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन ऊपर, टू टू जा फोर, वन फाइव, टू फाइव जा टेन, वन ऊपर, ये आ रहा है, ये आ रहा है, कितना आ रहा है, point zero one zero five two. ठीक है, उसमें नीचे वाला प्लस करो, point zero zero five two six, six two eight, five two seven, ये फाइव, ये वन, Point zero one five seven eight, point zero one five seven eight. Sir ये आ गए, इतने मोल्स ऑफ HCl रिक्वायर्ड होंगे इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, इतने मोल ऑफ HCl रिक्वायर्ड होंगे इसको क्या करने के लिए, न्यूट्रलाइज करने के लिए। चलिए सर बस लास्ट का बचा हुआ है, निपटाते हैं इसको, जल्दी आ जाइए, जल्दी आ जाइए, इसको खत्म कर रहे हैं, बस खत्म कर रहे हैं सर जी, बस खत्म कर रहे हैं। इसको हटा रहा हूं मैं, स्क्रीनशॉट ले लिया इसका तो, अरे यार कितनी बार ले चुके अभी अपन ने दो तीन बार हटाया था। चलो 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 सर, क्या निकालना था अपन को, क्या दिया हुआ है सर? मोलैलिटी, मोलैरिटी दी हुई है, कितनी दी है मोलैरिटी? 0.1, और मोल्स अपन को मिल गए, कितने मिल गए मोल्स भैया? भैया मोल्स मिल गए 0.01578। अपन को क्या निकालना है? वॉल्यूम निकालना है। तो सर अपन को तो मोलैरिटी का फॉर्मूला आता ही है, अरे यार सर कितनी बार तो पढ़ा है। Molarity equals to moles upon volume. अब भैया मोलैरिटी दी है, वॉल्यूम को इधर ले जाओ, तो sir volume equals to moles upon molarity, यही होगा। चलिए मोल्स कितने दिए सर? यही तो निकाला अभी आपने, 0.01578 divided by 0.1, divided by 0.1, देखिए ना 0.1 दिए तो पॉइंट से कैंसिल होगा, ऊपर 10 पहुंच जाएगा, 10 पहुंच जाएगा तो सर वॉल्यूम आ गया, सर वॉल्यूम आ गया, कितना आ गया sir? Zero point zero point one five seven, one five seven litre, zero point one five seven litre. Sir ये बादल बादल बना देते हैं, ये आ गया अपना ये, ठीक है। और अगर इसको एमएल में करना हो सर जी, अगर एमएल में करना हो तो क्या करेंगे? मैंने कहा कोई दिक्कत की बात नहीं है, इंटू थाउजेंड कर देना, इंटू थाउजेंड करना हो जाएगा 158 लीटर। कितना हो जाएगा? सॉरी 158 एमएल होगा। इसको भी ले लो बादल में। अब आपके ऊपर है, आप जिसको लेना चाहो, आप एमएल में लेना चाहो तो ये आंसर है, और अगर आप उसमें लेना चाहो तो वो आंसर है, जो आप चाहो वैसा ले सकते हैं, ठीक है। फटाफट नोट डाउन करिए, फिर अपन आगे की तरफ बढ़ते हैं, जल्दी आइए। चलिए सर कोई दिक्कत तो नहीं, सॉल्व हुआ पूरा, बड़े अगले क्वेश्चन की तरफ, स्क्रीनशॉट हो गया सबका। चलिए सर जी धन्यवाद। ये आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब ये क्या कह रहा है सर, ये क्या कहता है, फटाफट समझते हैं, बढ़िया क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है। A solution is obtained by mixing 300 gram of 25% solution. 300 ग्राम मिला रहे हैं लेकिन उसके अंदर सोल्यूशन कितना है भैया? 25%, मतलब उसमें सॉल्यूट 25% होगा, ठीक है, हमें पता ही ये चीज है, जानता हूं। एंड 400 ग्राम ऑफ 40% सॉल्यूशन बाय मास, मतलब 400 ग्राम एक अलग सा सॉल्यूशन आप मिला रहे हो जिसके अंदर कितना सॉल्यूट है, 40%। हमने कहा अच्छा, calculate the mass percentage of the resultant solution. Resultant solution, तो देखो सर दो सॉल्यूशन लिए इनने, एक ए लिया और एक बी लिया। ए को कितना लेके आए, 300 ग्राम लाए, बी को <coughs> बी को कितना लाए? 400 ग्राम लाए, और दोनों को मिला दिया, दोनों को मिलाने से कितना ग्राम बन गया? 700 ग्राम। सर 700 ग्राम तो बन गया, ये तो टोटल सोल्यूशन था, लेकिन उसके अंदर सॉल्यूट कितना लाए वो देखो, 25% सॉल्यूट लाए, और इधर पे कितना सॉल्यूट लेके आए हैं? 40% सॉल्यूट लाए। तो इधर से पहले मैं सॉल्यूट की क्वांटिटी निकालूंगा और फिर इधर जाके उसका मास परसेंट निकाल दूंगा। कितना आसान हो गया, हो गया क्या नहीं? तो सर देखिए बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, बस मेरे साथ करिएगा, मेरे साथ करोगे हर क्वेश्चन आसान लगेगा, इतनी गारंटी देता हूं। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। चलो देखो सर, चलिए क्या कहना चाह रहे हैं आप देखिए। सर वो कह रहा है 300 ग्राम सॉल्यूशन था, हमने कहा ठीक है, उसका 25% वापस सॉल्यूट होगा। 25% बोले तो 25 बाय 100। ये एक सोल्यूशन मान लिया मैंने, सोल्यूशन ए मान लिया, मान लो सोल्यूशन ए मान लिया, ये एक ही बात चल रही है। दूसरी वाली बात आ जाओ, दूसरा कितना लिया आपने? 400 ग्राम लिया, और उसमें सॉल्यूट कितना है सर? सर 40% है। कितना है सर? 40% है। तो इसको अपन मान लेते हैं बी सोल्यूशन, मान लिया कि नहीं मान लिया? अब दोनों को निकालो, यहां से अपन का पता है क्या निकल रहा है? टोटल सॉल्यूट निकल रहा है सर। यहां से निकलेगा टोटल सॉल्यूट कितना ले लिया आपने, वो निकलने वाला है यहां से। चलो निकालो, सॉल्व करो जरा। मेरे हिसाब से ये हो जाएगा 4, और ये गया, ये आएगा 2, ये आएगा 5, है ना, और 5 से ये जाएगा कितना हो जाएगा 80, और 80 से ये हो जाएगा 160 प्लस ये कितना हो जाएगा 4, 4 से काटो ना 150, 2 बचेगा, 2 से फिर काटो 75, तो ये हो जाएगा 75। तो ये टोटल सल्यूट जो है, टोटल सल्यूट कितना आ रहा है सर? सर कितना आ रहा है? 160 में 75 प्लस करो कितना होगा? 40, 35, 235 ग्राम। Sir 235 gram is the total solute. Total solute है सर, क्या है? टोटल सल्यूट है। हमने कहा ठीक है, अच्छी बात है। अब टोटल सोल्यूशन कितना है सर? सर टोटल सोल्यूशन कितना है? सर जी टोटल सोल्यूशन आपको पता है, क्यों कैसे पता है बताओ आप जरा। सर कितना लिया था? 300, इधर कितना लिया था? 400, तो करो ना सर 300 प्लस 400 कितना हो जाएगा सर? 700 ग्राम हो गया। कितना हो गया सर? 700 ग्राम हो गया। यस, यही तो मैं चाहता था। अब निकालना है मेरे को क्या भैया, क्या निकालना है? मास परसेंटेज निकालना है। किसका? रिजल्टिंग सॉल्यूशन का। मास परसेंट निकालना मेरे बाएं हाथ का खेल है सर। सर जी मास परसेंट निकालना है, तो मास परसेंट में क्या होता है? ऊपर क्या होता है भैया? Given weight of solute upon total weight of solution और इनटू 100। अब समझो गिवन वेट ऑफ सल्यूट क्या है? गिवन वेट ऑफ सल्यूट 235, और नीचे कितना है सर? 700, कितना है? और इंटू 100। सॉल्व करो जरा, जल्दी सॉल्व करो। जैसे ही आप इसको काटेंगे 100 से कितने जाएगा? 7 बार में जाएगा। तो सर जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये मिलेगा 33.57 परसेंटेज। कितना मिलेगा? 33.57 परसेंटेज। ये आ गया भैया आपका मास परसेंट। इतना सॉल्यूट उस फाइनल रिजल्टेंट सॉल्यूशन में होगा। कितना होगा? 33.57% सॉल्यूट प्रेजेंट होगा। अच्छा, अगर आपसे कोई सॉल्वेंट का मास पूछे, किसका पूछे? सॉल्वेंट का वेट बाय वेट पूछे, तो 100 में से माइनस कर देना, समथिंग 67, 66.5% आ जाएगा किसका? सॉल्वेंट का। लेकिन कभी भी सॉल्वेंट का नहीं पूछता, हमेशा मास परसेंट किसका पूछा जाता है सर? सॉल्यूट का पूछा जाता है। इसलिए मैंने आपसे मास परसेंट ऑफ सॉल्यूट निकाल के बताया है। क्या निकाल के बताया है? मास परसेंट ऑफ सॉल्यूट, कि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। ठीक है, चलो फटाफट नोट डाउन करेंगे, फिर अपन आगे की तरफ बात करते हैं। जल्दी नोट डाउन करो, एकदम तेजी में, तेजी में नोट डाउन करेंगे। चलो हो गया, कोई दिक्कत की बात तो नहीं सर? बिल्कुल इजी क्वेश्चन था और आसान क्वेश्चन था, और मैंने कहा था बढ़िया तरीके से हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए सर, तो ये कुछ क्वेश्चंस कराए मैंने सर, ये अभी खत्म नहीं हुआ है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं इसमें और अपन एक एक क्वेश्चंस करने वाले हैं, तूफान मचा देंगे सर। ये काफी पार्ट्स में आएगा, लेकिन एक बात कह देता हूं सर, ncert को बिल्कुल मिस मत करना। ncert का हर एक क्वेश्चन कॉपी में दो बार लिखा होना चाहिए, पेन को रगड़ दो पेल के, लेकिन सर लिखा होना चाहिए। तो सर इतने क्वेश्चंस आप ट्राई करिए, फिर अगले वाले पार्ट में और क्वेश्चंस मिलने वाले हैं धमाकेदार, और उस पर अपन काम करने वाले हैं। ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय। और अगर कोई क्वेश्चन नहीं आया हो समझ में, एक बार लिख दो, लिख दो सर, लिख दो। और अगर सब समझ में आ रहा तो बोल दो सर एक नंबर चल रहा है, बोले तो झकास, बोले तो झमाझम। ठीक है, चलिए तो फिर मिलते हैं सर अगले ncert के पार्ट 2 में, जिसमें आगे के क्वेश्चंस करेंगे। आज अपन ने कौन से क्वेश्चंस तक देख लिया? क्वेश्चन नंबर 7, तो क्वेश्चन नंबर 8 से उसमें चालू करेंगे। बस सर थोड़ा धीरज रखिए, आपके पास बिल्कुल आने वाला है वो, और फिर अपन तूफान मचाते हैं। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.